So welcome everyone again, हम लोग फिर से आ गए CS professional की अमेंडमेंट क्लासेस लेके। सर ये अमेंडमेंट क्लासेस क्या चीज की है? ये अमेंडमेंट क्लासेस दिसंबर 2022 में एग्जाम जो होगा उसके लिए। सर दिसंबर एग्जाम के लिए, यस सर। ये अमेंडमेंट्स है कहां पर? अमेंडमेंट्स आपके इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पर है। आज हम लोग करेंगे सेक्रेटरियल ऑडिट वाला पेपर, मॉड्यूल 2 पेपर 4, राइट। हमने सारे पेपर एक एक करके कर रहे हैं और आपके लिए स्ट्रीमिंग के लिए अवेलेबल भी है। आज हम लोग कर रहे हैं सेक्रेटरियल ऑडिट वाला पेपर। सर इसमें तो बहुत सारे चेंजेस हैं, फिर वही डर जाते हो, बहुत सारे चेंजेस नहीं है। मे बी आप देख रहे होंगे, क्योंकि जब आप इंस्टी का मैट देखोगे तो ये बहुत बड़ा है, राइट। इंस्टी का मैट देख के यही लगेगा कि सर ये तो बहुत बड़ा है, बट ट्रस्ट मी है नहीं, बिकॉज आधे से ज्यादा अमेंडमेंट हम लोगों ने कर लिए हैं। ओ सर ऐसा है, यस, आधे से ज्यादा हम लोगों ने कर लिया है। तो सर अब क्या करना है इसमें? इसमें हम लोग समराइज कर लेंगे। सर समराइज करके सीख लेंगे कि हम लोग समझ जाएंगे कौन कौन सा अमेंडमेंट हमारे लिए एप्लीकेबल है, और जो वापस रिपीट करे वो हमारे लिए फर्दर और अच्छा रहेगा कि हम यहां भी कवर करेंगे, वो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग में वहां भी कवर करेंगे, वो गवर्नेंस में है तो वहां भी कवर करेंगे, और फंडिंग में हो तो वहां भी कवर करेंगे। ओ सर तब तो बहुत ईजी हो जाएगा। हाँ जी, इसीलिए आइए ये इंस्टीट्यूट के मैट से हम लोग कर रहे हैं। सप्लीमेंट बोल के इंस्टीट्यूट ने मैट रिलीज किया है, उसके वेबसाइट पे अवेलेबल भी है, and institute has released it for every subject. Sir देखिए ना, हम लोग जब पढ़े ना इतने सारे सब्जेक्ट और इतने सारे पेजेस और सॉरी लेसन्स के नेम दिए हुए थे, सर हम लोग तो वहीं डर गए। बस प्रॉब्लम वही है, डर गए जो मर गए, और डर के आगे जीत है। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं, हम लोग डर के आगे जीत वाले हैं। सर हम लोग एक एक करके समझेंगे। सर इतने सारे जो लेसन 9 है ना, बहुत ईजी। आओ पहले लेसन 2 में जो चेंजेस कंप्लायंस से रिलेटेड किया है, देखो कुछ नहीं है इस चेंज में, क्या है मैं आपको बता दूं। आपको पता होगा there is a circular. Sir circular किसका? सेबी का। सर क्या चीज का? सेबी का सर्कुलर कि जब जब आप कोई स्कीम ऑफ अरेंजमेंट वगैरह होगी, राइट, तब तक हम लोग प्री फाइलिंग जो जाता है ना, एनसीएलटी के पास जाते हो, आपको पता होगा as per SEBI LODR before filing the scheme with the tribunal we need a no objection letter from stock exchange. ऐसा बोल के बचपन में पढ़ा हुआ कोई धुंधला धुंधला याद आया? हाँ सर एकदम याद आया। बस वही याद रखना है। उसी के लिए सेबी एक सर्कुलर इश्यू किया था जिसमें सारे प्रोसेस थे। Sir process in the sense क्या क्या था? वहां पर था कि जब आप फाइल करोगे तो सेबी के साथ, स्टॉक एक्सचेंज के साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रहेगा, स्कीम की कॉपी रहेगी, ऑडिट वैल्यूएशन रिपोर्ट रहेगी, ऑडिट कमेटी का रिकमेंडेशन रहेगा, एटसेट्रा, राइट।
अब उसी के बाद सेबी नवंबर 18 में मींस 2021 में 18 की नवंबर को और उसके पहले एक सर्कुलर लेके आया, बोला अगर आपकी बैंक्स एफआईज वगैरह से बोरोइंग है या फिर कोई डिबेंचर ट्रस्टी है कंपनी में, तो उससे आपको एक एनओसी लगेगा। ये रिक्वायरमेंट किसकी आई? स्टॉक एक्सचेंज की। देखो क्या ट्विस्ट है, एनसीएलटी बोलता है स्टॉक एक्सचेंज का एनओसी लेके आओ, स्टॉक एक्सचेंज बोलता है बैंक का एनओसी लाओ, राइट? जिगजैग सर समझ गए। तो हम स्टॉक एक्सचेंज का एनओसी मतलब बैंक का एनओसी स्टॉक एक्सचेंज को सबमिट करेंगे, राइट? अब हुआ क्या, ला तो दिया सर्कुलर, टाइमिंग स्पेसिफाई नहीं किया। Later on SEBI by virtue of this circular on January 3rd clarified that, that this NOC from the bank should be filed with the stock exchange. Sir कब फाइल करेंगे ये तो बताइए, कब फाइल करेंगे ये भी बहुत क्लियरली लिखा है। It has to be filed before the receipt of no objection from stock exchange. Means stock exchange देने से पहले ही आप उसको सबमिट कर दोगे कॉपी। सर इतना सब बस ये अमेंडमेंट थोड़ी ना था सर, ये तो सर छोटी सी चीज है, बता देना था सर आपको। अरे मैं तो बता देता, आप लोग मेरे को बोलते हो सर डिटेल में बताइए, सर डिटेल में बताइए, तो मैं तो डिटेल में चला गया। ठीक है सर, और कोई चेंज इसमें सर लेसन टू में है? आइए ना धीरे धीरे करेंगे। एक है disclosure obligation of high value listed debt listed entities in relation to related party. एक मजेदार बात याद है, एक शाम की समय था जब हम पढ़ रहे थे रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की, और अचानक रिलेटेड पार्टी की डेफिनेशन रातों रात बदल दी गई सेबी, राइट? याद आ रहा है ऐसा कुछ? प्रमोटर, प्रमोटर ग्रुप का अगर वो पार्ट है तो वो भी रिलेटेड पार्टी होगा, या फिर कोई पर्सन जो उस एंटिटी में 20% होल्ड करता है अभी और 10% फर्स्ट अप्रैल 2023 से होल्ड करेगा, वो भी रिलेटेड पार्टी होगा। याद आ रहा है ऐसा? हाँ सर, थोड़ा थोड़ा याद आया। और हम लोग ये भी पढ़े कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन का भी गैम्बिट बहुत बढ़ गया, मतलब लिस्टेड और लिस्टेड की सब्सिडरी एक तरफ और दोनों के रिलेटेड पार्टी दूसरी तरफ, किसी के बीच में भी जिग जैग इधर उधर इधर उधर, याद है वो एरो से किए सब्सिडरी का उससे हो जाए या रिलेटेड पार्टी ऑफ सब्सिडरी का लिस्टेड से हो जाए, सब कुछ को माना जाएगा रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। इसी में क्लैरिफिकेशन दिया, सेबी का एक सर्कुलर था, जिस सर्कुलर में क्या था ना, सबको एक डिस्क्लोजर सबमिट करना है। हाँ सर, वो डिस्क्लोजर आरपीटी का आपका याद आया सर, आपने कहा था वो हाफ ईयरली देना पड़ता है। जी सर, आप अभी ये भी बताए थे कि हम लोग को अभी 15 डेज में देना पड़ता है। जी सर, आप ये भी बताए थे फर्स्ट अप्रैल 2023 से हम लोग सेम डे देंगे। जी सर बस यही है? नहीं, वो सर्कुलर में क्या ना, listed entities, listed entities, specified securities के एंगल से बात कर रहा था, तो क्लैरिफाई कर दिया, बोला ये डेट लिस्टेड जो है ना, high value debt listed entity, उन पे भी एप्लीकेबल होगा। बोला कैसे? आपको मालूम है एक रेगुलेशन 15A बोल के सेबी ने इंसर्ट किया। सर क्या है ये? सेबी ने इंसर्ट किया with the reason, only sole reason 1A, that only with the sole reason 15(1)(a) that <coughs> why this regulation was required. This regulation was required particularly to make that sure कि नॉन कन्वर्टेबल अगर सिक्योरिटीज किसी कंपनी के हो और वो इश्यू करे और उसकी साइज 500 करोड़ और मोर हो, तो उनको भी एलओडीआर कंप्लाई करना पड़ेगा। रेगुलेशन 16 टू 27। हाँ सर ऐसा याद आ रहा है सर। और उसमें एक और बात लिखी थी कि हाई वैल्यू डेटेड लिस्टेड जो डेट एंटिटीज है वो कंप्लाई और एक्सप्लेन, मतलब या तो अभी कंप्लाई करे या नहीं करे तो रीजन लिखेगी क्यों नहीं कर रहे हैं। कब तक? 31 मार्च 2023 तक। उसके बाद तो मैंडेटरीली उनको भी करना है सर, उनको भी करना है कंप्लाई, यस उनको भी, high value debt listed entities. Sir समझ गए। तो बस सेबी सर्कुलर लाया और रातों रात बोल दिया कि ये सर्कुलर जो रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर का है ये हमारे होनहार जो डेट लिस्टेड एंटिटीज हैं उनके ऊपर भी एप्लीकेबल होगा। होगा होगा सर, अब आप बोल दिए जब एप्लीकेबल होगा, वेरी गुड। फिर नेक्स्ट क्या अमेंडमेंट है देखो, आईसीडीआर से related. Sir ICDR related amendment please मत पढ़ाइए ना सर, बड़ा डर लगता है सर। अरे क्यों डर लगता है? आइए इंस्टीट्यूट के मैट में पेज नंबर पर, कौन सा पेज है हम लोग, page number I guess we are on the page number 3, right, institute का मैट वाला। सर इसमें देखिए ना बहुत सारे चेंज लेते, कुछ नहीं है, ये पड़े हुए हैं, सुन लीजिए क्या है। आईसीडीआर में प्रेफरेंशियल इशू लाते हो, जब लाते हो तो प्रेफरेंशियल इशू में एक सर्टिफिकेट देना पड़ता है। सर क्या सर्टिफिकेट होता है कि हमने आईसीडीआर रेगुलेशन को कंप्लाई किया है। तो सर उसमें क्या चेंज है? पहले ये स्टैट्यूटरी ऑडिटर देता था, हाँ सर एकदम याद आ रहा है बराबर, अभी प्रैक्टिसिंग Company Secretary देगा। अरे वाह सर, यस। सेकेंड, आपको याद होगा ये हम लोग फंडिंग में भी किए हैं, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए फंड आप एलोकेट कर सकते हो, राइट, याद आ रहा है ना, 25% विच शैल नॉट एक्सीड। और सर इसके साथ साथ एक और अमेंडमेंट था कि जनरल कॉर्पोरेट पर्पस हो और एक नॉट स्पेसिफाइड प्रोजेक्ट हो, मतलब जीसीबी प्लस एक ऐसा प्रोजेक्ट हो जो नॉट स्पेसिफाइड हो, मतलब उसका क्या थ्रेशोल्ड होगा, उसमें कितना यूज होगा, क्या नहीं होगा, राइट, जनरल कॉर्पोरेट और प्रोजेक्ट और नॉन स्पेसिफाइड, उनकी ओवरऑल टोटल स्ट्रेंथ है 35%।
सर उनकी 35% है, हाँ जी उनकी 35%, तो याद कर लीजिएगा, ठीक है सर। सर और भी इसमें कुछ चेंज है, लेकिन देख रहे हैं सर आप बहुत सारे चेंज दिख रहे हैं, हाँ जी है ना। एक है additional condition for offer for sale, OFS। इसमें अगर आपने फंडिंग में देखा और फंडिंग की वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज देख लीजिए एक बार, उसमें हमने समझाया है कैसे। हमने कहा है कि अगर सपोज करिए ऑफर फॉर सेल क्या होता है, आईपीओ में आप नए शेयर लाते हो, ऑफर फॉर सेल में जो एग्जिस्टिंग प्रमोटर है वो अपनी कुछ होल्डिंग को सेल कर देते हैं। हाँ सर एब्सोल्युटली, कुछ अपनी होल्डिंग को वो लोग धीरे धीरे सेल कर देते हैं। तो क्या होता है ना, बोला ऐसा क्या होगा, कई बार प्रमोटर सोच सकता है कि हम पूरी की पूरी होल्डिंग सेल करके निकल जाएं, हो ही सकता है। हाँ सर एकदम चांस है। तो ऐसा हम कैसे अलाउ करें उसको? एब्सोल्युटली सर अलाउ तो नहीं करना चाहिए। तो फिर क्या किया जाए? सेबी हैज डिसाइडेड कि जो भी शेयर होल्डर एग्जिस्टिंग है अगर वो 20% से ज्यादा होल्ड करते हैं तो वो अपना 50% से ज्यादा सेल ना करे। मतलब एक कैप ला दिया उनके ऊपर। कितना का कैप ला दिया सर? उनकी 50% होल्डिंग का। मतलब अगर मेरा 30% है तो मैं अपना 50% ही, मतलब 15% ही ऑफर फॉर सेल रख सकता हूं, right? So that the market में पैरिटी रिमेन्स की हमारी होल्डिंग भी रहे, ये नहीं कि हम बेच के निकल गए पब्लिक बेवकूफ बन गई लेके। फंडा इज दिस। और अगर जिसकी होल्डिंग लेस देन 20% है वो ऐसा इंश्योर करेगा कि जितना भी सेल करे, सेल करने के बाद उसकी होल्डिंग 10% से ज्यादा डाइल्यूट नहीं होनी चाहिए। मतलब वो मिनिमम <coughs> सॉरी जो सेल की क्वांटिटी मैक्सिमम निकाल सकता है, मिनिमम बोल रहे मैक्सिमम निकाल सकता है, वो 10% ऑफ दैट कंपनीज कैपिटल। यहां उसकी 50% नहीं देखेंगे, या कंपनी के 10% जो होगा वही मैक्सिमम सेल में निकाल सकता है। Understood sir? सर आईसीडीआर में और कुछ चेंज? हाँ जी है ना, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी देखो मिल रहा होगा ना सर। ये क्या क्रेडिट रेटिंग एजेंसी? ये है से फॉर एग्जांपल आपको मॉनिटरिंग एजेंसी अपॉइंट करनी पड़ती है ना, पहले यही पढ़ते थे। अगर आईपीओ में साइज 100 करोड़ और मोर है तो आप क्या करते थे, मॉनिटरिंग एजेंसी अपॉइंट करते थे। Yes sir, monitoring agency report देती थी तब तक जब तक 95% यूज ना हो जाए। यस सर, मॉनिटरिंग एजेंसी कोई बैंकर वगैरह हो जाते थे, राइट सर। अब मॉनिटरिंग एजेंसी नहीं होगी, क्यों सर? अब होगी credit rating agency. Sir credit rating agency, yes credit rating agency, और ये टिल द टाइम 100% यूज होगा तब तक रिपोर्ट देगी।
सब याद रखिएगा, credit rating agency is into picture. Sir समझ गए सर। सर इतना सा छोटा सा बात आप डरा के बोलते हैं बस। अरे डराते नहीं है, याद दिला रहे हैं आपको। सर और क्या चेंज है? और है कैप चेंज हो गया है। हम लोग पहले पढ़ते थे ना, कैप जो है और फ्लोर जो है वो 20% का डिस्काउंट होना चाहिए maximum, right? But minimum discount कभी नहीं बोलते थे कि इतना तो रखना ही पड़ेगा, राइट? क्योंकि क्या होता है ना, एट टाइम्स जब आप डिस्काउंट बोलते हैं ना 20% तक जा सकता है, कोई 1-2% भी सोच सकता है। तो लॉ क्लैरिफाई किया, बोला स्टार्ट करना 5% डिस्काउंट से, right? This is the cap, मतलब जो डिस्काउंट स्टार्ट होगा ना उसकी भी कैप हो गई है कि वो कम से कम, कम से कम वो 5% का हो, राइट, कम से कम। और फ्लोर तो जो है वो रहेगा ही 100 ही। तो कैप पे भी अब दो सीलिंग है। मैक्सिमम कैप अगर बोलूं तो मैक्सिमम कैप जाएगा 120 तक और मिनिमम कैप कितना रहेगा 105 तक, अगर आप प्राइस बैंड दे रहे हो, ताकि वो 1-2% वाला जो चिद्दी डिस्काउंट देते हो ना आप लोग दुकानदार लोग की तरह, आइए 2% डिस्काउंट दे देंगे, वो सब नहीं हो, कम से कम 5 से शुरू करो अगर दे ही रहे हो तो। सर समझ गए सर। फिर सर ये लॉक इन पीरियड का भी एक दिख रहा है हम लोग को। हाँ जी, ये लॉक इन का देखो हाफ हो गया, सीधा बस इतना याद रखना, हाफ। पहले 36 मंथ तक था 20% का, अब ये 18 मंथ्स हो गया है। पहले एक्सीडिंग 20% 1 ईयर था, अभी रिड्यूस होकर 6 मंथ हो गया है। और अदर देन प्रमोटर हो तो उनका लॉक इन 6 मंथ ही रह गया है। सर समझ गए सर, मतलब ये सब अमेंडमेंट तो सर आईसीडीआर के फंडिंग में भी पढ़े होंगे हम लोग। हाँ, वो आप पढ़ने पड़ेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, आपके इंस्टीट्यूट के मैट में बड़ा भयानक लिखा है, empowering investors through investor charter. अब लोग पढ़ के डर गए, बोले ये क्या है सर, ये क्या पढ़ना है? कुछ नहीं है इसमें, इंक्रीज्ड रोल ऑफ सेबी है। तो सर हम लोग क्या लिखेंगे? See, SEBI in order to win the trust and confidence of investors, they are making their robust mechanism of grievance redressal. In fact, they are also examining alternate dispute resolution mechanism, कि किसी और तरीके से इसको कैसे आउट ऑफ द कोर्ट दोनों की लड़ाइयों को शांत किया जाए। और ना सिर्फ इसके लिए, अभी लिख लीजिए यहीं पर, इनफैक्ट ये स्टॉक ब्रोकर कंपनी के लिए भी अभी लिख लीजिए, क्योंकि पीछे भाई जब आएगा तो मैं आपको यही बोलूंगा मैं करवा दिया हूं। This is also applicable for stock broker, for portfolio managers and for mutual funds.
देखा, ऐसा मैंने लिख दिया, आपके चलते मैंने लिख दिया। सर ये लोग को भी फॉलो करना पड़ेगा। हाँ, क्यों फॉलो करना पड़ता है? ये बेसिकली है क्या, सी इन्वेस्टर्स ने बड़े दिमाग से पैसा लगाया, बड़े प्यार से पैसा लगाया आपकी कंपनी में, और आप उस प्यार का नाजायज फायदा उठा रहे हो। ऐसा कैसे हो सकता है? सेबी बोलता है प्यार तो प्यार होता है, राइट? ये सब समझते हो ना आप लोग बड़ा अच्छे से? बोला हाँ सर ये सबसे समझ। तो इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है, इन्वेस्टर्स के जो मैकेनिज्म है ग्रीवेंस रिड्रेसल, उसको सेटल करने के लिए effective mechanism SEBI is taking day by day by way of say for example app. They are also coming the scores. आपने सुना होगा ना स्कोर्स, सेबी कंप्लेन बेस्ड, राइट? नहीं याद आ रहा है सर? रिड्रेसल सिस्टम इफेक्टिव, राइट? हाँ सर याद आ रहा है सर। वही सब जो है SEBI is doing gradually day by day. In fact SEBI का एक मोबाइल ऐप है सारथी, सारथी जो एक साथ देता ना वैसा, साथी नहीं सारथी। Will come to that also. So ये सारे एक जगह लिखोगे सर ये, लेकिन क्वेश्चन क्या आ सकता है एग्जाम में सर? मतलब हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है। एग्जाम में पिक्चर आएगा, SEBI is playing an important role in the effective mechanism or in order to make effective mechanism for investors grievance redressal. Please comment. आप लोग बोलोगे हाँ सेबी है, सेबी, सेबी तू ही है माता तू ही पिता है, like this. No, you should write SEBI's initiative. The course is there. SEBI is coming out with investor charter. That investor charter is for stockbrokers also. That investor charter is for portfolio managers also. They are coming out with the alternative dispute redressal mechanism also. All this should cover in your points. Sir अब समझ में आया कि इसका आंसर क्या होगा। सर आप ऐसे समझाएंगे ना तो हम लोग एग्जाम में सारा लिख देंगे, क्वेश्चन ही समझ में नहीं आता है। कोई बात नहीं, नेक्स्ट आ जाइए हम लोग <clears throat> नेक्स्ट पेज 5 पर। सर इसमें क्या है? इसमें बड़ी छोटी सी बात है। बोलता है सर सेबी एलओडीआर है ना सर, आप पढ़े एलओडीआर सर बचपन में? हाँ मैं तो पढ़ा हूं, आप लोग भी पढ़े होंगे। सर एलओडीआर में एक चेंज आया है, उसमें बोलता है कि अपॉइंटमेंट रीअपॉइंटमेंट पर्सन का हो, managing director, whole time director, और अब मैनेजर का भी। एमजीआर मींस मैनेजर, आप कुछ और ही सोचते हो। सो मैनेजर जो भी है, अगर उनका अर्लियर रिजेक्ट हुआ अप्रूवल, तो वो वापस शेयर होल्डर के बोलने से ही आएंगे। सर ये तो बात लेकिन कंपनीज एक्ट में लिखा है सर। अरे कंपनीज एक्ट में जो लिखा है ना वो साइलेंट है, कंपनीज एक्ट में लिख दिया है, बट होता क्या है ना, जनरली कंपनियां दो रेजोल्यूशन पास करती है, एक उनका अपॉइंटमेंट का, एक उनका रेम्यूनरेशन का एज एमडी, मतलब एक एज ए डायरेक्टर और एक एज ए एमडी। होता क्या है, डायरेक्टर वायरेक्टर वाला जो है ना वो रिजेक्ट अप्रूव हो गया, समझ गया, एमडी वाला जो है ना आके रिजेक्ट वगैरह हो गया। तो होता क्या था, लोग बोलते थे अरे वो डायरेक्टर का रिजेक्ट हुआ ना, उसको तो वापस एडिशनल बना ही सकते हैं, एक ही आदमी का दो रेजोल्यूशन। तो अब क्लियर बोल दिया कि एमडी वेमडी सब होल टाइम डायरेक्टर मैनेजर, अगर उन लोग का किसी का भी रिजेक्ट हो गया किसी वे में, अब वापस शेयर होल्डर से ही आओगे। सर समझ गए। सर नेक्स्ट टू पॉइंट्स क्या है इसी में एलओडीआर में? नेक्स्ट टू पॉइंट्स बहुत ईजी है। आपको पता ना डिजिटलाइज का जमाना है, वी आर गोइंग डिजिटलाइज। आप भी फोन से उठा के पेमेंट वेमेंट करते होंगे, नहीं ये सब फोन उनसे पेमेंट कर देते हो सर। तो सर इसमें फायदा क्या हो रहा है? SEBI saying transfer, transmission, right, issuance of duplicate certificate, everything will now happen in the demat mode. So जिंदगी को ऐसे याद रखेंगे, डीमैट, डीमैट, डीमैट। ओ सर बहुत इजी है सर, मतलब हम लोग क्यों डर रहे थे पता नहीं सर, आज पता चला कि आपसे डरना मना है एकदम। बट चिंता मत करो, मैं ये भी बात बोलता हूं साथ में, कभी-कभी डरना जरूरी है सर, वो तो बात है ही सर। सर एक नेक्स्ट देखिए ना क्या चेंज इन कंट्रोल, फिर डराता भारी भरकम word, change in control of asset management company involving scheme of arrangement. इसमें कुछ चेंज नहीं है, सीधा सिंपल सा देखो क्या है, सुनो। पहले भी हो ही रहा था change in control of AMC वगैरह, राइट, कंपनीज एक्ट में। लेकिन होता क्या था, जब भी कोई चेंज हो पर्सुएंट टू ए स्कीम, जहां पर स्कीम ऑफ अरेंजमेंट वगैरह हो, ऑब्वियसली आप एनसीएलटी के पास जा रहे हो। लेकिन सेबी बोला ध्यान से सुनो, मतलब मेरा प्रवचन नहीं है ऐसा, मेरे को ध्यान से सुन रहे हो। सेबी बोला कि मेरे को ध्यान से सुनो, सेबी सेइंग कि AMCs are basically under my cluster, asset management company. तो बोला जब ये कंपनियां मेरे अंडर में है, मेरे अंडर में देख रही हैं, तो इनके अंदर जब चेंज इन कंट्रोल आए ना, I need to know. Like NBFC वगैरह आप जानते हो ना, एनबीएफसी में, एनबीएफसी, एनबीएफसी वगैरह में क्या चेंज आया? एनबीएफसी में चेंज आया कि सर एनबीएफसी में आरबीआई का अप्रूवल चाहिए होता है, राइट, आरबीआई का अप्रूवल। तो similarly here also they are saying, SEBI saying कि since AMCs are under my control, तो why don't you allow that कि जब जब इनमें चेंज इन कंट्रोल आए तो पहले वो हमसे अप्रूवल ले, राइट, जब हमसे अप्रूवल मिल जाए तो फिर वो एनसीएलटी में फाइल करे। ओ सर it's a kind of LODR वाला प्रोविजन ओनली, जहां पर ये लिखा हुआ था ना सर कि कोई भी स्कीम फाइल करने से पहले एक नो ऑब्जर्वेशन लेटर दिया जाएगा, राइट, यस, और यहां पर इसकी वैलिडिटी है थ्री मंथ्स। सर बस इतना सही एकदम, मैं तो आपको बोला ही कि डरना नहीं है। So change in control done. Sir next page पे आए हैं सर, पेज नंबर सिक्स पर। सर ये बहुत धमाकेदार चेंज है, क्या है मालूम है? बोला notification under section 67 of the LLP act. आपको मालूम है एलएलपी क्या होता है?
LLP is a body corporate, right, hybrid form में। ये पार्टनरशिप भी है बट थोड़ी हाइब्रिड फॉर्म में है। सर मतलब hybrid form in the sense they are the balance company type भी और बॉडी कॉर्पोरेट टाइप भी और पार्टनरशिप भी। सर क्यों ऐसा आप बोल रहे हैं? Because the reason being their liability is limited. किसकी? पार्टनर्स की। अभी क्या हुआ, कंपनीज एक्ट ने बोला कुछ कुछ प्रोविजंस कंपनीज एक्ट के एलएलपी पे भी अप्लाई होंगे। एलएलपी डर गया, सर ऐसे भी तो एलएलपी में बहुत सारे इतने कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म्स वगैरह हैं, 2, 5, 8, राइट। हम लोग तो थक जाते हैं सब forms of account, statement of accounts अगर देखते हुए, फॉर्म इंसॉल्वेंसी वगैरह। उसके अलावा बोला कोई बात नहीं, एक्ट भी बढ़ेगा। बोला देखो क्या बोला, पहला तो एक सेक्शन जो है एसबीओ 90 देख के याद है, एसबीओ जिसको मैं बड़े प्यार से बोलता हूं हमेशा, पहचानो कौन, पर्दे के पीछे कौन है, पहचान कौन। याद रखो पर्दे के पीछे जो सन्नाटापन है उसको खोज निकालने का आखिर है कौन, राइट? यस सर, वो है एसबीओ। सर एसबीओ पर्दे के पीछे होता है नहीं, अरे एसबीओ मींस क्या होता है ना, इंडिविजुअल को आइडेंटिफाई करना। अगर कंपनीज एक्ट में अगर सेक्शन 90 आपको याद आ रहा हो तो जब जब किसी की होल्डिंग याद आ रहा है ऐसा 10% हो किसी नॉन इंडिविजुअल की, मतलब बॉडी कॉर्पोरेट वगैरह है, तो हम उस 10% वाली बॉडी कॉर्पोरेट को कौन कंट्रोल कर रहा है इंडिविजुअल, उसको फाइंड आउट करते थे, पहचानो कौन। तो बोला 90 जो है ना वो एलएलपी पे भी अप्लाई होगा। मतलब एलएलपी को भी आइडेंटिफाई करना है कि मेरा ओनर कौन है, इंडिविजुअल, छुपा हुआ राज, क्योंकि एलएलपी में भी कंपनियां मेंबर हो सकती हैं, राइट, पार्टनरशिप मतलब पार्टनर्स हो सकती हैं, तो उनके पीछे रियल ओनर कौन है, इंडिविजुअल चेहरा, उसको निकालो। सेकेंड बोला 164 का 1 एंड 2, we all know 164 में, right, there are so many provision where he can be declared or he will be undischarged insolvent or he is going to be adjudicated as insolvent, right? Or 164 2 में where they have not filed the annual return, etc. This will become for LLP as well. तो सर वहां तो डायरेक्टर नहीं बन सकते, यहां क्या नहीं बन सकते अगर ये सब फाइल नहीं हुआ तो यहां डेजिग्नेटेड पार्टनर नहीं बन सकते। ओह, तो सर दोनों जगह प्रॉब्लम है। हाँ, तो अब 164 भी अप्लाई हो गया। 165 नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप, मतलब जो आपकी डेजिग्नेटेड पार्टनर की एलएलपी मेंबरशिप पार्टनरशिप है वो भी अब लिमिटेड हो गई 20। ओ my god sir, sir 167 vacation का भी एप्लीकेबल है। हाँ, क्या आपको ये ऐसी क्वालिफाइड डिस्कवर ट्रिगर कर गए जो आपके रीजन हो for vacation, like say for example undischarged insolvent, adjudicated as insolvent, या फिर कोर्ट ऑर्डर पास हो गया, या फिर you have been involved of offence जहां पर आपको पनिशमेंट मिला for a minimum period of 6 month and 5 years has not been lapsed, right, ये सब पढ़े थे हम लोग, आपको वैकेट करना पड़ जाएगा।
सर 206 क्या है? 206 बोलता है जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट वहां पर पावर था ना कि अपना ऑफिसर अपॉइंट करके एसएफआईओ वगैरह आते थे, या फिर ऑफिसर वहां से अपॉइंट होंगे जो आपके books and inspection, books and accounts को इंस्पेक्ट करेंगे for the purpose of investigation, और वो इन्वेस्टिगेशन चाहे एसएफआईओ द्वारा हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा हो, right. Similarly in the LLP they can also seek the books of records. Oh sir LLP में भी सर, तो फिर कंपनीज एक्ट हम लोग एलएलपी के लिए भी पढ़ लें। एलएलपी के लिए एलएलपी का एक्ट है, लेकिन कुछ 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 जुड़ाव तो रहेगा, आखिर निकले तो तुम कंपनीज एक्ट में से ही हो, समझ गए? ऐसे बस याद रखना, कुछ कुछ जुड़ा रहेगा सर। लेकिन एक चीज बताइए ना, क्वेश्चन कैसा आ सकता है? क्वेश्चन आएगा LLP is exclusively governed by the LLP act. आप पूरा क्लास लिख के आएगा yes yes correct quite possible. अरे यार ये कोई क्वेश्चन है, कई लोग तो लिख देंगे oh you don't know, this is very silly question, LLP is governed by only LLP act. But जो समझदार होगा वो लिखेगा no wait, there are incidences when Companies Act provisions are also applicable for LLP. Sir बहुत कॉम्प्लिकेटेड है सर एलएलपी की लाइफ। हाँ समझ गए ना ध्यान से। तो एसबीओ अप्लाई होगा, क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन अप्लाई होगा, 165 नंबर ऑफ डायरेक्टरशिप अप्लाई होगा, 167 भी अप्लाई होगा। सर समझ गए सर, है तो कॉम्प्लिकेटेड सर, आप जो भी बोलिए, मान लिया आपकी बात को, बट दिस इज कॉम्प्लिकेटेड। कोई बात नहीं, बस याद रख रहे हो ना, मान लिए। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट देखा नोटिफिकेशन। अब मैं क्या पढ़ाऊं, बोला सर ये भी बता दो ना सर आप, क्योंकि ये भी डर जाता है, हम लोग पढ़ते हैं ना ये सब कि नोटिफिकेशन क्या चीज का है। सी जब आप चेंज वेंज नेम करते हो ना, तो पहले क्या था ना, एक ग्राउंड था। बोला क्या ग्राउंड था? बोला जहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगे, राइट, जहां पर central government is satisfied under 17(1A of the sections या फिर 15, और उसको लगे कि इस एलएलपी का नाम किसी और एलएलपी के साथ बहुत रिजेंबल कर रहा है, तो वो उसको इंस्ट्रक्ट दे सकती है टू चेंज द नेम। सुन लीजिए, कंपनीज एक्ट में भी ऐसा प्रोविजन है, बड़ा अच्छा लगेगा सुनने में। कंपनीज एक्ट में क्या है, सपोज करिए कंपनी का नाम है और उसी से इंकॉर्पोरेटेड मिलती जुलती जिसका रिजेंबल करता हो नाम, एक दूसरी कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई, तो हमेशा क्या था ना, पहली वाली कंपनी को धक्का लगता था कि मेरे नाम के जैसा उसका नाम कैसे हो गया, नाम तो मेरा ही होना चाहिए। तो फिर उसमें आरओसी को पावर है ना, आरडी को, कि भैया उसको इंस्ट्रक्शन दे दे, चेंज कर ले, राइट। बोला यहां पर भी बोला सेंट्रल गवर्नमेंट पावर मत रखो, इतना बड़ा क्या ऊपर पावर रखोगे, बोला आरडी को दे दो। बोला दे दिया। बोला सर इसी से रिलेटेड और चेंज, हाँ एकदम सेम इसी से रिलेटेड चेंज है, देखो लाइफ कितनी इजी बन जाएगी। नेक्स्ट पेज पर जाओगे ना, बिफोर Next page I will say come to the page 8 directly, क्योंकि 8 इससे रिलेट हो जाएगा हमारा। हाँ सर आ गया 8 नंबर पेज पे, देखो लिखा हुआ है। पहला बात तो फीस को लेके चेंज है। एलएलपी में अब सारी फीस ऑनलाइन होंगी, ऑनलाइन। बोला मैं भी ऑनलाइन, तू भी ऑनलाइन, सब लोग व्हाट्सएप पे तो दिन भर ऑनलाइन। थोड़े दिन बाद भरोसा नहीं है व्हाट्सएप से ही पेमेंट लेने ले जाए तो ऑनलाइन पेमेंट होंगे। सर ये तो ठीक है, ऑनलाइन पेमेंट तो दे देंगे हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है सर, पैसा बहुत हम लोग के पास। फिर देखो क्या है, बोला जहां पर कोई एलएलपी का नेम बहुत ही ज्यादा रिजेंबल करता हो कोई और एलएलपी को, तो एक रुक जाओ, एक ऐतिहासिक क्षण आ रहा है। ये रूल 19 में देखोगे ना, ये चेंज जो है ये ऐतिहासिक है। कैसे लिखोगे इसको ऐतिहासिक? लिख लो, हिस्टोरिकल है, समझ गए? नहीं नहीं सर ऐसा ऐसा एग्जांपल मत दिखाइए, हम लोग हिस्टोरिकल लिख के सोचेंगे पास्ट का अमेंडमेंट पढ़ना नहीं है, ऐसा मत कर दीजिएगा प्लीज, तो मत लिखिए हिस्टोरिकल। ऐतिहासिक इन द सेंस क्या है, बोला अगर ऐसा हो ना तो कोई भी अपॉर्चुनिटी है उस एलएलपी को जिसका नाम मिलता जुलता रहा है, या फिर जिस कंपनी के साथ मिल रहा जुल रहा है, या फिर कोई प्रोप्राइटर ट्रेडमार्क का, उससे अगर इन तीनों से इसका नाम मिल रहा है तो इन तीनों के पास एक जी लो अपनी जिंदगी की अपॉर्चुनिटी है। ये लोग तुरंत भागते भागते जाएंगे। सर भागते भागते कहां जाएंगे ये तो बताओ सर, आप भागते भागते जाएंगे कहां जाएंगे? भागते भागते जाएंगे आरडी के पास। ओह आरडी के पास, हाँ जी। और आरडी को बोलेंगे आरडी साहब हमारा जो नाम है ना और इसका नाम है, दोनों का एक जैसा मिल रहा है। आरडी क्या बोलेगा? आरडी बोलेगा मोहब्बत रही होगी कभी ना कभी, तभी नाम इतना ज्यादा मिल रहा है। नहीं सर, लेकिन हम लोग को तो नेम चेंज कराना है सर, आप मजाक कर रहे हैं सर। हाँ तो कोई बात नहीं, आप आरडी को बोलेंगे, आरडी को आप एप्लीकेशन फाइल करेंगे। आरडी क्या करेगा? आरडी उसको बोलेगा कि एलएलपी सुनो, आपका नाम बहुत ज्यादा इसको रिजेंबल कर रहा है, 3 महीने के अंदर अंदर अपना नाम चेंज कर लो। कितने महीने के अंदर? 3 महीने के अंदर। सर लेकिन हम तो ढीठ है सर, हम नहीं कर पाएंगे चेंज। नहीं करोगे ना तो एक वर्ड देखो, O R D N C. Sir ये शॉर्टकट आप मत बढ़ाओ ना, बहुत खतरनाक शॉर्टकट है। शॉर्टकट नहीं है ये तो रियल में है, एमसी भी मेरे ट्रेंड पे जा रहा है। एलएलपी में बोला है कि अगर वो नाम नहीं चेंज करता, ढीठ है, 3 महीने में भी नाम नहीं चेंज किया, लकीर का फकीर है वो, and he is not changing the name within a period of 3 months, then there is a option. Sir option क्या होगा? ऑप्शन होगा एलएलपी उसके नेम में सर्टिफिकेट मिला, जहां भी वो यूज करेगा अपने नाम वगैरह को, एक नया सीओआई इश्यू कर देगा। सर सीओआई में क्या होगा? सीओआई में होगा उसका सीरियल नंबर जो नोटिस का इश्यू किया जिस ईयर में, राइट, एग्जिस्टिंग जो एलएलपीआई नंबर मिलता है वो, और ओआरडीएनसी आगे प्रीफिक्स हो जाएगा और वो दिया जाएगा फॉर्म 16A में। तो इसका नाम ही चेंज कर दिया ऑटोमेटिकली। हाँ बोला तुम ठीक ठीक कर नहीं रहते, अब लो ऐसा नाम लो, अब आओ। और इसको देख के लोग समझ जाएंगे कि ये एलएलपी नॉन कंप्लायंट है। सर बहुत ही ज्यादा जाती है, ये जाती नहीं है, ये बोल रहा है कि बहुत अच्छे तरीके से समझा रहा हूं, समझ जाओ, 3 महीने में चेंज कर लो, नहीं करोगे तो तुम्हारे नाम के साथ ये जुड़ जाएगा, तुम्हारे नाम के साथ मेरी यादें जुड़ जाएंगी। सर सुनिए ना, हम आरडी से दुखी हो गए, आरडी से सर मतलब परेशान हो गए, तो कोई बात नहीं, आप अपील वगैरह तो सभी सब जा सकते हो जहां करना है। सर समझ गए सर, मतलब in the sense truly saying अगर वो बोले चेंज करने का तो चेंज कर लेने का, एकदम सही। उसके बाद है नेक्स्ट एडजुडिकेशन। सर एडजुडिकेशन क्या है? एडजुडिकेशन एक मैकेनिज्म है, लाइक कंपनीज एक्ट में आपको याद आ रहा है एडजुडिकेशन पेनल्टीज के लिए लाया है। क्यों क्या होता है ना, फाइन इज अ पनिशमेंट और एडजुडिकेशन क्या है ना, पेनल्टी एक तरह से मतलब क्या ना अमाउंट फिक्स है, और आपको बोला आ जाओ सेटल कर लो, तुम्हारे ऊपर इतना अमाउंट लगना ही लगना है। और adjudication is a fast mechanism developed by the ministry. क्यों? क्योंकि इतने सारे पेनल्टी होता है, मिनिस्ट्री बोला मैं कितने लोगों से लड़ूंगा, कितने लोगों को बताऊंगा कि आपके ऊपर ये अमाउंट है, आपके ऊपर ये। तो उसने क्या किया, एओ अपॉइंट करना चालू किया। कंपनीज एक्ट में याद आ रहा है ऐसा धुंधला धुंधला, एओ होते हैं 454 में, राइट? यस सर। वो एओ क्या करते हैं, AO adjudication officer notice issue करते हैं। किसको? कंपनियों को। एक पेनल्टी लिखी रहती है, वो बोलते हैं ये पेनल्टी दे दो, दे दिया sir company penalty, right. Similarly LLP में भी बोला क्या करना है, बोला एओ अपॉइंट करो, एओ नोटिस देगा एलएलपी को जब जब कोई वायलेशन होगा, उसको टाइम देगा 15 से 30 दिन का। क्या करने में, उसको डिफॉल्ट को अच्छा कर लो या फिर रिप्लाई करो, 15 से 30 दिन का रिप्लाई देगा। सर ये नहीं कर रहा, रिप्लाई का जवाब नहीं दे रहा है, तो कोई बात नहीं, पेनल्टी लगा देगा। सर सुनिए ना, हम तो एओ ऐसे कोई भी आके कोई बन जाएगा, एओ एडजुडिकेटिंग ऑफिसर हमको ऑर्डर दे देगा। अरे एओ गवर्नमेंट अपॉइंटेड ऑफिसर है, not below the rank of registrar होता है, ऐसा लिखा होता है ना कंपनीज एक्ट में। नहीं सर लेकिन हम तो चैलेंज कर देंगे, कर लो कोई दिक्कत नहीं सर, हम चले जाएंगे सर। अरे जाओ सर, कहां जाएंगे? आप जाओगे आरडी के पास। कितने दिनों में? 60 डेज में। कि दुहाई हो दुहाई हो, राइट, ऐसे चिल्लाते चिल्लाते जाओगे कि जज साहब देखिए मेरे साथ, जब हम आधी रात को शाम को घूम रहे थे, रात को अचानक 8 बजे हम सेलिब्रेट करके कैफे से बाहर निकले थे, इससे पहले कि पुलिस हमें पकड़ता, सर मेरे मोबाइल में मेरे को मेल दिखा एडजुडिकेटिंग ऑफिसर का नोटिस आ गया सर, और मेरी गाड़ी एक्सीडेंट हो गई, तो पुलिस तो केस दिया और ये भी हुआ सर। बट आपको दोनों ही भुगतना पड़ेगा, एक तो पुलिस वाला तो नॉर्मल, और ये वाला इसलिए बिकॉज आपने पेनल्टी किया।
राइट। बट आप अगर लगता है नहीं किया हो तो आरडी के पास जाओ, आरडी को 60 डेज में बताओ, राइट। और आरडी के पास जो अपील होती है वो 33 में होती है, राइट। यस सर, समझ गए सर। अगर एक बात तो बताइए ना सर, हम लोग आरडी की जो अपील होगी और आरडी का जो ऑर्डर पास होगा, कोई टाइमलाइन है? नहीं, RD shall make endeavour to dispose of case as आप एएसएपी बोलते हैं हम लोग उसको। बट सर कोई जरूरी थोड़ी ना कि आरडी कर पाए, जरूरी नहीं हो सकता लंबा चले सर। बट आरडी किसको, आरओसी को बुलाएगा? हाँ एकदम बुलाएगा, वो एओ को बुलाएगा। जिस एओ ने आपको नोटिस दिया वो उस एओ को एक कॉपी भेजेगा, बोलेगा इस मैटर में तुम भी अपीयर हो। तो बस इतना चेंज है सर एलएलपी में। ये पहला वाला कुछ कुछ कंपनीज एक्ट के सेक्शन लाइक एसबीओ, डिस्क्वालिफिकेशन, 167, 206, और अभी हम लोग पढ़े कि ऑनलाइन सब पेमेंट होगा, राइट। और हमारा एओ भी नोटिस इश्यू कर सकता है एलएलपी को, और एलएलपी को नेम चेंज करना होगा अगर इंस्ट्रक्शन आ गया तो, और नेम नहीं चेंज करेगा तो ओआरडीएनसी सामने लग जाएगा, राइट। एकदम सही सर। और एक एलएलपी का चेंज था जो आप पीछे छोड़ा है sir, page number I think sir 7 पे, हाँ छोटा सा है वो बता देता हूँ। एक दो तीन डेफिनेशन है नए, गवर्नमेंट को बहुत समझ रहे ना, government is pro business activity. Government बोलती है कि हम एक स्मॉल लिमिटेड लाइबिलिटी भी शुरू करें। स्मॉल कंपनी सुने हो? हाँ सर एकदम याद है सर। बस वैसा ही स्मॉल ये है, स्मॉल कंपनी 2 और सबसेक्शन 85, वैसा ही सर यहाँ पर स्मॉल एलएलपी जिसका कंट्रीब्यूशन डजंट एक्सीड 25 लाख एटसेट्रा, जिसका turnover as per the statement और नॉट एक्सीड 45 लाख और सच हायर अमाउंट एटसेट्रा, अगर ये सब क्राइटेरिया मीट कर जाए तो वो स्मॉल एलएलपी होंगी। सर इससे फायदा, अगर स्मॉल एलएलपी है तो पेनल्टी हाफ होगी, जैसे कंपनीज एक्ट में भी है। ओ सर मतलब उन लोग को जाती ज्यादा नहीं होगा, नहीं बोला छोटा है ना, छोटे के ऊपर हम लोग हमेशा ही थोड़ा मर्सी रखते नहीं, घर पे भी यहाँ पर बाहर पे भी नहीं रखते हो आप लोग, सच बताना सर। सर सही बोले सर, बट एक बार आप बताएं इंटरेस्टिंग बात, आप पेज नंबर 11 पे आओगे ना तो एलएलपी से रिलेटेड एक और चेंज है। वो क्या चेंज है? <clears throat> वो चेंज है कि एलएलपी जो भी अपॉइंट होगा वो फॉर्म जो करते हो ना आप फिलिप, उसके साथ साथ अब आप यहां पर भी लोगों के डीपीआईएन ले सकते हो, डेजिग्नेटेड पार्टनर वो मिलता है ना डीपीआईएन और डिन जो भी बोलो, वो आप 5 इंडिविजुअल के लिए, 5 इंडिविजुअल्स का आप इसी फॉर्म के साथ अप्लाई कर सकते हो, जैसे कंपनीज एक्ट में भी स्पाइस प्लस यूज करते वक्त। Similarly here also this facility has been extended. Likewise companies act, यहां भी आपके सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन पे पैन नंबर और टैन नंबर आएगा, PAN and TAN. Sir but TAN apply नहीं किया, कोई बात नहीं, जो अप्लाई किया वो आएगा, पैन तो आना ही आना है। तो इससे क्या होगा, बिजनेस ओरिएंटेड है, फटाफट काम होगा। सर समझ गए सर। अब आप नेक्स्ट पेज पे आओ, पेज 12 पर।
Sir change in UPI limit है, अब ये भी पढ़ाऊं सर? कितनी बार पढ़ाओगे आप? फंडिंग में भी बताए, कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग बताए, यहां भी बताए। हो रहा क्या है, अभी हम लोग जो इश्यू वगैरह सब्सक्रिप्शन करते हैं, आपको पता होगा long time back government has introduced ASBA process, then they have introduced UPI. फिर यूपीआई का कैप रखा 2 lakhs, but later on in the month of November 2021 that <coughs> National Promotion Council itself has decided for those transactions to revise the limit from 2 to 5 lakh. So accordingly, जहां जहां यूपीआई की बात होती है, वो चाहे इक्विटी में भी हो, चाहे सिक्योरिटी डेट इंस्ट्रूमेंट में हो, चाहे कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज में हो, चाहे म्यूनिसिपल डेट में हो, limit has been extended to 5 lakh, but with effect from 1st May 2022. Wait करो, एग्जाम में जानबूझ के आएगा, सुन लो एकदम एकदम आप लोग एकदम फोकस रहो, एग्जाम में जानबूझ के आएगा। A issue of security receipt opened on 1st April 2022, क्योंकि दिमाग में याद नहीं रहते टाइमलाइंस वगैरह। And the UPI limit was kept as a 4 lakh. However, they have received a notice from SEBI stock exchanges that the company is in violation. और आप लोग लिखो no no, the limit has been increased 2 to 5, we have read, now increase our marks. लिख के और दे दोगे, डिक्रीज और कर देगा, बोलेगा आपने पढ़ा नहीं ध्यान से, लिखा हुआ था कि it will be for issues opening on 1st May 2022 और thereafter. Oh my God sir, we have not notice it. कोई बात नहीं सर। उसके बाद एक एलओडीआर से रिलेटेड चेंज है, हाँ जी, उसमें लिखा हुआ 17(1) भी ओमिट हो गया। फिर से बताऊं, याद है उस दिन बताया टॉप 500 कंपनी के लिए सेबी एक रात को डिसीजन लिया। सर सेबी रात को डिसीजन ले ना ले, बट आपके डायलॉग्स में सारे डिसीजन रात को ही आते हैं। हाँ जी, सेबी एक रात को डिसीजन लिया कि क्यों न सारे के सारे चेयरपर्सन 500 कंपनी के एनईडी हो जाए। बोला एनईडी बनाओ, क्योंकि बोला ईडी रहने से ये लोग है ना दिन भर जो इधर उधर होता है पता नहीं चलता है, तो इनको नॉन एग्जीक्यूटिव बना दो। लेकिन तब कोविड आ गया, कोविड के चलते फिर टाल दिया 2 साल। फिर जब 2022 में आया तो रियलाइज किया कि कई कंपनियों ने अडॉप्ट ही नहीं किया इस प्रैक्टिस को। तो that's why they have decided in the month of March 2022 that let's remove it. और उन्होंने इसको वॉलंटरी कर दिया कि आप वॉलंटरी करो तो अच्छी बात है, मैंडेटरी नहीं है। सो सर मैंडेटरी अब नहीं रहा? नहीं, मैंडेटरी एकदम भी नहीं है। तो सर हम लोग वॉलंटरी फॉलो कर सकते हैं जी, राइट। सेकेंड, अकाउंट से रिलेटेड आपको पता होगा एक एमसीए का एक लहराता हुआ सर्कुलर आया, हमेशा सर्कुलर लहराते हुए आते हैं, जिसमें बोला ना कि आपका ऑडिट ट्रेल अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का होना चाहिए, मतलब सारी छोटी मोटी सब कंपनी पे एक्सटेंड कर दिया आप। तो उसकी पहले डेट थी 1 अप्रैल 2020, फिर उसको 21 की, फिर उसको 22 की, अब बोला 23 से।
आने वाले 23 से होगा। तो अभी अगर जानबूझ के ऑडिट ट्रेल पे क्वेश्चन आ जाए तो प्लीज लिखिएगा the audit trail will be applicable from 1 April 2023। Sir समझ गए, ये तो बहुत छोटे छोटे सर, बहुत इजी लग रहा है, अच्छा लग रहा है सर, आप पढ़ाइए ना अमेंडमेंट, अच्छे लग रहा है सर बता रहे तो। Next amendment is UPI limit. यहां मैं लिखूंगा एमएनबी, मैं नहीं बताऊंगा। हाँ सर अब समझ गए हम लोग, क्योंकि 5 लाख बहुत बार पढ़ा दी सर ये तो लिमिट, अब तो सर हम लोग को आंख बंद करके याद है, फिर फर्स्ट में भी याद रखना एकदम एकदम सही। सर एक है ना, कंपनीज एक्ट में मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन रूल्स में भी अमेंड आया है, मींस अमेंडमेंट आया है। क्या सर ये रजिस्टर को लेके, ये है रजिस्टर ऑफ मेंबर्स को लेके। क्या है रजिस्टर ऑफ मेंबर्स जब हम लोग देते हैं ना तो होता क्या है मालूम है एक बात, द रीजन इज दैट कि जब हम जब जब हम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स देते हैं, एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हम लोग क्या करते हैं कि उसको पूरा डिटेल्स देना पड़ता है, कोई एक्सट्रैक्ट ले तो, जबकि गवर्नमेंट वांट्स सम प्रिवेसी। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, बोला एक काम करो, कुछ कुछ चीज जो इंस्पेक्शन है ना उसमें मत दो। जैसे फॉर एग्जांपल उसका unique identification number, PAN number, right, और email ID etcetera, these are not required to be given to the members, because इससे क्या होता है ना, you are creating a situation whereby breaching the privacy of others. आप उसका पैन नंबर वगैरह लेके, ईमेल आईडी लेके बहुत कुछ आप इधर उधर कुछ कर सकते हो, आंगड़ू बांगड़ू हरकत। तो गवर्नमेंट बोला इतना ज्यादा जरूरी नहीं है, रजिस्टर है, मेंबर है, ठीक है, रजिस्टर ऑफ मेंबर्स देखो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन ये सब चीज हम इंस्पेक्शन में नहीं भी दिखाएं तो चलेगा। Next is search report. Search report में कुछ नहीं है, only the framework for conversion has been inserted. वो जो सर्च रिपोर्ट में आपके एक पैरा में पीछे लिखा हुआ ना कि अगर इनविट ट्रस्ट को लेके सर्च रिपोर्ट देना तो क्या देखोगे, तो उसमें ही आप बस याद कर लीजिएगा कि ये देखोगे कि जो इनविट आपका यूनिट है वो प्राइवेट है कि पब्लिक है, पब्लिक है तो लिस्टेड है कि नहीं है, राइट, और पब्लिक है तो किस टाइप में प्लेसमेंट किया था, बस उतना सही सर। हाँ, नेक्स्ट है केवाईसी। सर केवाईसी में लेकिन हम लोग सुने कि बहुत ही मतलब प्रॉब्लमेटिक चेंजेस है केवाईसी में। चेंजेस जो है सर वो these are not good sir. तो फिर कैसे करेंगे केवाईसी के चेंजेस? केवाईसी के चेंजेस थोड़े से डिफिकल्ट है समझ पाना सर। ऐसा आप बता रहे हैं नहीं, हम तो जानबूझ के डरा रहे हैं, क्योंकि आप लोग है ना केवाईसी के चेंज में भी सोचते हो नहीं सर बहुत ही चेंज है, कुछ नहीं, ये भी इजी है। रूल जो नाइन ए है ना, पहला बात समझ जाओ, मैं पहले इजी वे में समझाता हूं फिर ये।
रूल 9 समझ लो पहले। एक आपको इतना तो मालूम है कि गवर्नमेंट का एक prevention of money laundering maintenance of records rule है। इसके अंदर, इस रूल के अंदर गवर्नमेंट क्या बोलता है, हमारे जितने भी एफपीआई वगैरह हो, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स या फिर और भी कोई सेंट्रल इंटरमीडियरीज वगैरह हो, वो सब अपने क्लाइंट के जो डेटा है सेंट्रल गवर्नमेंट के रिपोजिटरी में जमा करेगी। तो सर इससे जमा करके फायदा क्या होगा? इससे जमा करके फायदा होगा कि मेरे पास सारे डेटा एक्यूमुलेट रहेंगे, कल को कुछ प्रॉब्लम आ गई आपातकालीन में, अगर हमें लैंड करना पड़े उसके घर पर, समझ गए ना, तो हम तुरंत डिटेल्स निकाल पाएंगे। तो सर यहां पर आप क्या बोलना चाह रहे हैं? यहां पर बोलना चाह रहे हैं, गवर्नमेंट ने बोला कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, सर ये कौन होते हैं foreign portfolio investors? Foreign portfolio investors are the one जो आपके यहां पर आके बाहर से इन्वेस्ट करते हैं और हमको जरूरी है उनको बचा के रखने का। सर मतलब जरूरी है, एक बार बताइए ना फिर से, जरूरी कैसे है? सर उनको बचा के रखना जरूरी है इन द सेंस कि वो आपके मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। आप देखते होंगे मार्केट कितना अप एंड डाउन करता है just because of the FPI holding, foreign portfolio holding. तो सर इसमें बेसिकली रिलैक्सेशन क्या दिया गवर्नमेंट, बोला कि अगर सुनो एफपीआई वगैरह हो ना, तो उनके केवाईसी को आपको जो 10 दिन में एक रिक्वायरमेंट है कि आपको 10 दिन में गवर्नमेंट के पास फाइल करना पड़ता है सेंट्रल रिपोजिटरी में एवरी एंटिटी, बोला वो नहीं करना पड़ेगा। तो सर इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा होगा FPI will be encourage more towards the investment. नहीं तो अदरवाइज एक कम्बरसम प्रोसेस का फीलिंग आता था, हमेशा लगता था अरे यार इतना काम कराएगा, एक एफपीआई को भी बोलेगा कि डेटा फाइल करवाओ, इसीलिए रिलैक्स किया। समझ गए सर? तो एफपीआई के लिए रिलैक्सेशन है, केवाईसी में रिकॉर्ड्स फाइल नहीं करना। तो केवाईसी का जब चैप्टर पढ़ेंगे ना हम लोग, जहां पर सेंट्रल केवाईसी, ई केवाईसी, जानबूझ के एग्जाम में आ जाएगा कि are there any relaxation from the KYC norms for the intermediaries, are there any relaxation for KYC for intermediaries, your answer should be yes, FPI वाला। नेक्स्ट हम लोग पढ़े थे ना इंडिविजुअल में, हम लोग पढ़े थे जो वीसी मोड पे परमिशन आ गया कि लाइव सर्टिफिकेट आप वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू भी अपना मतलब वेरिफिकेशन करा सकते हो। जैसे हम बताए थे ना एक एग्जांपल में कि आईसीआईसीआई बैंक टैब ले जाके आपसे फोटो खींच के लाइव वगैरह वहीं पर वेरीफाई हो जाता है केवाईसी। आप बायोमेट्रिक देते हैं आधार का, केवाईसी चैप्टर याद आ रहा है धुलना धुलना? हाँ सर एकदम। उसी में अमेंडमेंट आया कि आधार, क्योंकि आधार में कंफ्यूजन हो रहा था, कई लोग आधार का लंबा वाला कार्ड कैरी करते हैं, कई लोग आधार का पीवीसी कार्ड कैरी करते हैं जो छोटा वाला ये मतलब जो से फॉर एग्जांपल एटीएम टाइप, कोई लोग एम आधार मोबाइल वाला आधार यूज करते हैं, कई लोग आधार लेटर को भी यूज करते हैं। गवर्नमेंट बोला सबको मान लो अब, क्योंकि Aadhaar is going to be centralise agency, it's issued by the unique identification authority of India. तो सर इसमें क्या फायदा है? इसमें फायदा यह है कि एक ही कार्ड किसी भी रूप, मतलब बोला भगवान का नाम सुनियो ना, कि नाम अलग अलग है, रूप अलग अलग है, लेकिन है तो वो एक ही। तो वैसे ही बोला आधार का लेटर, आधार पीवीसी, एम आधार सब एक है, सबको डिफाइन कर दिया and they all has been categorized as Aadhaar, right sir समझ गए, सब के सब आधार कैटेगराइज हो गए। यस, गवर्नमेंट बोला सबको एक्सेप्ट कर लो और बोला इन सबको जो वेरीफाई किया जाएगा वो अपने एंड पे जो लोग भी वेरीफाई करेंगे वो अपनी डीएससी से वेरीफाई करेंगे। मतलब जो वेरीफाइंग एजेंसी जिनके पास ये सबमिट कर रहे हो डॉक्यूमेंट्स वो अपना अपने आप ई वेरीफाई करेंगे। सर समझ गए, तो आधार ये हुआ। सर आधार से रिलेटेड एक और चेंज है, डीजी लॉकर। बोला आधार को रिकॉग्नाइज दे दो भाई कि डीजी लॉकर में से भी कोई दिखा के अगर प्रूफ करे इसको तो वॉलंटरी बेसिस पे ये अलाउड हो गया। अब देखिएगा डीजी लॉकर में आ गया। सर कुछ कुछ चेंजेस अब हमारे जो है पेज नंबर 17 पर वो है साइनिंग सर्टिफिकेशंस वगैरह पे। सर ये क्या है, इसमें कुछ नहीं है, <clears throat> इसमें चेंजेस ये हैं छोटे छोटे। एक मालूम है एक रूल है गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया अभी recently, consumer protection direct selling rules 2021। ये रूल्स क्या है? ये रूल्स बोलता है डायरेक्ट सेलिंग यूनिट्स वो हो गई जो खुद डायरेक्ट एंटिटीज है मार्केट में सेल करती हो गुड्स वगैरह को, राइट, वो चाहे एंटिटीज हो चाहे सेलिंग एजेंसीज हो, ऑल टुगेदर। ये किस लिए लाया गया ये? बिकॉज यू नो दैट जब हमारे मार्केट में मल्टी लेयर पे मार्केटिंग होती है ना, तो किसका एड कौन दे रहा है पता नहीं चलता, कितना गुमराह करते हैं हम एक दूसरे को। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, अभी एक नया कंसेप्ट लाया that consumer protection direct selling rules, और उस रूल्स में गवर्नमेंट क्लेरिफाई कर दिया। सर क्या क्लेरिफाई किया गवर्नमेंट आपके हिसाब से? गवर्नमेंट हैज क्लेरिफाइड कि फर्स्ट तो आपको पार्टनर बनना पड़ेगा। सर किसमें पार्टनर बनना पड़ेगा? आपको पार्टनर बनना पड़ेगा national consumer helpline, government की है ये, राइट, कन्वर्जेंस प्रोसेस। सर ये क्या है? इसमें गवर्नमेंट बोलता है कि आप लोग जो भी डायरेक्ट सेलिंग में एंटिटीज एंगेज हो वो सब की सब जिम्मेदार होगी उस एड की अगर आपका कोई प्रोडक्ट से रिलेटेड एड है। समझ गए सर? सेकंड बोला अगर उसमें कोई लायबल होता है, कोई लायबिलिटी अराइज होता है, तो आप उस लायबिलिटी में भी रिस्पॉन्सिबल होंगे। समझ गए सर? वो भी होंगे। तो सर हम लोग को यहाँ बेनिफिट क्या मिला? हमारे साइनिंग एंड सर्टिफिकेट चैप्टर में जब हम पढ़ रहे थे कि Company Secretary को एनुअल रिटर्न साइन करने का परमिशन है, Company Secretary को आपके pre certification of form sign करने का ऑथेंटिकेशन है, sir company secretary can act as a registered valuer, sir company secretary can appear before the NCLT. Company secretary को एक और पावर मिल गया कि इस consumer protection direct selling rules में अगर डायरेक्ट सेलिंग एंटिटी को वेबसाइट का जो कंफर्मेशन करना है ना कि हमारी वेबसाइट पूरी की पूरी कंप्लायंट है, सारे डिस्क्लोजर हैं वेबसाइट पर, वो कौन सर्टिफाई करेगा?
Company Secretary. खुश हुए आप लोग? हंसी आई चेहरे पर? अरे हंसी तो आ जानी चाहिए सर, एग्जाम का डर लग रहा है और आपको हंसी छूट रही है सर। अरे एग्जाम तो ठीक है लेकिन हंसी तो आनी चाहिए ना। नेक्स्ट है IFSCA, International Financial Services Centre Authority. Sir ये क्या है? आईएफएससीए में कुछ नहीं है। आईएफएससी में क्या है ना, ये बेसिकली इंश्योरेंस रिलेटेड रेगुलेशन है। बोला इंश्योरेंस रेगुलेटर में जब हम लोग को, जब कोई भी इंटरमीडियरीज वगैरह बन रहा हो, हमको इसके रेगुलेशंस के कंप्लायंस सर्टिफिकेट देने थे, उसमें अब हमारे सभी प्रोफेशनल्स का नाम आ गया है। That means chartered accountant, practicing company secretary, practicing cost accountant. And similarly, the same has been, that is for insurance intermediary. और सेकेंडली, अगर आप इंश्योरेंस बिजनेस कर रहे हो उसमें भी हम जुड़ गए हैं, तो ये भी एक प्राइड है। हम कितनी सारी सर्टिफिकेट और साइन कर सकते हैं, सोचिए आप। हम ईसॉप में से सर्टिफिकेट साइन करते हैं, डीलिस्टिंग में हम पीयर रिव्यूड Company Secretary बनता है, राइट। एमजीटी 8 फाइल करते हैं। आज देखिए, देखो कंपनीज एक्ट के बारे में खुश हो रहे हो, मतलब मजेदार बात देखो मैं क्यों बोल रहा हूं एम्फेसाइज करके कि खुश होइए कि हम कंपनीज एक्ट के बाहर भी सर्टिफिकेट साइन करते हैं। हम लोग सोचते हैं सिर्फ कंपनीज एक्ट ही हमारा जोन है, right? That's not the way. Sir समझ गए। फिर क्या है? फिर है सेबी एलओडीआर। यहां पर क्या है सर? एलओडीआर में बोलता है एक सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लायंस होगा। कौन सा वाला? ये प्रेफरेंशियल इशू वाला सर फिर से बता रहे हैं आप। यस, नोट कर लो ना, फिर बार बार क्यों बोलूं सर। केबीपी आज भी नहीं भूले हम लोग, कितनी बार पढ़ेंगे? अरे तो पढ़ते रहो जब तक आप नहीं सुधरोगे। मेरा आंसर इतना ही है सर, अब याद रहेगा सर। फिर सर उसके बाद, उसके बाद एक आईएफएससी का फिर सर्कुलर है कि गोल्ड ज्वेलर जो होते हैं ना, जिनको क्वालिफाइड ज्वेलर बोला जाएगा for the Indian Bullion Exchange जो होता है, वहां पर भी अब इनकी सर्टिफिकेशन प्रैक्टिसिंग Company Secretary देगा कि कितना टर्नओवर है इनका। सर Company Secretary के पास तो काम बहुत है sir, international financial service centre में भी चला गया, डायरेक्ट सेलिंग में भी चला गया, ऑलरेडी ये सब में है ही, एनुअल सर्टिफिकेशन में है, डीलिस्टिंग में है, आपके आईसीडीआर में आ ही गया, ईसॉप में भी है। हाँ, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी है, आपको इनकैश करना है सर। इनकैश ही तो नहीं होता सर, अरे हो जाएगा। नेक्स्ट है सारथी एप्लीकेशन। यू नो यहां ए है ना जो मिसिंग हो गया, सारथी। महाभारत सुने हो? भगवान श्री कृष्ण ने अवतार लिया सारथी के रूप में अर्जुन का, और बहुत मतलब समझ रहे हो ना, अर्जुन की जीत वही थी। तो सेबी ने भी सारथी एक ऐप लॉन्च किया, किसके लिए सर? शेयर होल्डर के लिए। सर इसमें सारथी में क्या होगा? सारथी में कुछ नहीं होगा। सारथी ऐप में आप सभी टाइप की इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर पाएंगे। सर कैसे एक्सेस कर पाएंगे? बिकॉज होता क्या कि आप मोबाइल में डाउनलोड करके देखना, इसमें आप, आपको एज ए इन्वेस्टर क्या-क्या जानना चाहिए वो भी पता चलेगा। इसमें आपको वो भी पता चलेगा कि आपके पास क्या-क्या इंफॉर्मेशन, मतलब से for example when to invest, And where to complain, अगर आपको कंप्लेन करनी हो तो स्टॉक एक्सचेंज में कहां कर सकते हो, सीडीएसएल में कहां होती है, एनएसडीएल में कहां होती है, सब डेटा मिलेंगे। और आपको एक बेसिक एजुकेशन टूल भी है ये कि मार्केट क्या है, मार्केट में कौन लोग इन्वेस्ट करते हैं, मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने से क्या फायदा है। सर इसमें कंप्लेन भी हो जाएगी? नहीं, कंप्लेन वाला स्कोर्स है, अगर आप उसमें जब जाओगे तो अपने आप डायरेक्ट कर देगा आपको, अलग है आपके लिए, विच इज अ स्कोर्स। तो जब आप, मैं बता रहा था ना एकदम शुरू में, जब अपन कभी लिखेंगे कि what is the role of SEBI in improvisation of market, तो one of the role which we will write is also this Sarathi app. Sarathi app, scores app, investor charter, याद आ रहा वापस सारा सर एकदम। बस सर उसके बाद और क्या चेंज है? उसके बाद है कि मालूम अब म्यूचुअल फंडों को इंड एएस अडॉप्ट करना है, राइट, जो स्कीम्स वगैरह हैं, तो वो अडॉप्ट करेगी इफेक्टिव फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2023। तो उनको कुछ नहीं, दो साल के लिए ट्रांजिशन पीरियड में उनको जो पुराने फिगर रीस्टेट करने पड़ते हैं ना, उनके लिए एग्जेम्पशन दिया है। अरे इट्स अ वेरी बेसिक। जब इंडियन कंपनीज एक्ट भी आया था ना, तो उसमें भी जब इंड एएस नोटिफाइड हुए इंडियन कंपनी के लिए, तो कंपनियों को ट्रांजिशन फेज में रीस्टेट करने के लिए अलाउ किया गया था। सेम here. ओ तो सर मतलब वो लोग इंड एएस में जो ट्रांजिशन फेज में होगा रीस्टेट नहीं करेगा। हाँ, तो इसमें अगर छोटी सी क्वेरी जानबूझ के अगर ऐसी आ जाएगी कि भाई एक म्यूचुअल फंड है, उसको अभी फर्स्ट अप्रैल 2003 तो इसे अकाउंट बनाना है, the consent of mutual fund is scheme is the management is worried about the previous two years figures, so as a company secretary please advise the procedure to be adopted. और आप बड़ा बड़ा लिख दोगे, अकाउंटेंट को हायर कर लो, he should be very accountant from big four, big six, big five, ऐसा लिख दोगे, and he should advise Ind AS entry and all. सीधी सी बात, आप एडवाइस करोगे कि देखो भैया दो साल के लिए तो जब है ही नहीं तो टेंशन क्यों, वॉलेंट्री लेना है तो यस वी कैन, और आंसर मिल जाएगा सर, बहुत ही इजी। और उसके नीचे तो बहुत इजी है, तो बताऊंगा भी नहीं, क्योंकि बोला है एसेट मैनेजमेंट कंपनी को भी अब ऑडिट कमेटी बनाना पड़ेगा। देखो आप ऑडिट कमेटी का रोल कितना बढ़ रहा है सर, समझ गए सर। फिर है separation of role and chairperson and MD CEO 17(1)(b)। कितनी बार पढ़े सर, अभी तो पढ़ा है आपकी चेयरमैन नॉन एग्जीक्यूटिव हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तभी तो बोल रहा हूं कितनी बार पढ़े। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट पेज पर आइए, ऑडिट। देखो ये वाला जो इन्वेस्टर चार्टर लिखा हुआ है ना, by stock broker on their website, मैंने बताया था ना, स्टॉक ब्रोकर लोग को अब अपने जो कंप्लेन्स वगैरह हैं कैसे उनको रिजॉल्व किया जाए, क्या एफएक्यू है कि आप किसको कंप्लेन करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, सारा का सारा चार्टर वेबसाइट पर रखेंगे। जब हम पहले करवा रहे थे, याद आ रहा है, एकदम शुरू में मैंने उसी समय लिखाया, same is for stock broker and same is for portfolio managers and mutual funds.
मिला ऐसा? हाँ जी सर, एकदम सेम है, ये तो सेम है, मैं तो बोल ही रहा हूं, बार बार आपको बोल रहा हूं। सर नेक्स्ट सेक्रेटरियल ऑडिट में बड़ा चेंज है। नहीं, ये भी आपका डर है, सेक्रेटरियल ऑडिट में भी कोई चेंज नहीं है। देखिए पहला चेंज दिखाया है सेक्रेटरियल ऑडिट में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स में। सर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर में तो आज आप एक चेंज बोले थे, वही वाला चेंज क्या जो आप बता रहे थे ना कि चेंज है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को वो रूल 9 में केवाईसी नहीं देना पड़ेगा। नहीं, वो तो केवाईसी रिलेटेड था। अभी सेक्रेटरियल ऑडिट रिलेटेड बात करें, हुआ क्या मालूम है, यहां पर एक रेगुलेशन 7 बोल के एक रेगुलेशन है। जो भी एफपीआई होता है ना उसको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाता है। आपको इतना तो पता है कि सारे के सारे एफपीआई, ये तो every one of us know that all the FPI should be registered with the SEBI, right? एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है। सर रेगुलेशन 7 में आज तक जो लिखा हुआ था, आज तक मतलब आज तक मतलब पढ़ा रहा नहीं, मतलब बोलने का मतलब एनएसडीएल देगा, लिखा था कि registration number shall be generated by NSDL, National Security Depository India Limited, Depository Limited. तो सर अभी क्या चेंज हुआ? अभी रेगुलेशन 7 को थोड़ा सा मॉडिफाई किया, जो यहां पर नहीं लिखा हुआ है, सेबी ने थोड़ा सा मॉडिफाई किया, थोड़ा सा, एकदम इतना सा। बोला क्या लिखा सर? उन्होंने बोला अब सेबी नंबर देगा। बोला मैं हूं ना सर, सेबी देगा? हाँ जी। तो सर ये नंबर अब सेबी अलॉट करेगा, सीधी सी बात है, एकदम सीधी सी, क्या सीधी टेढ़ी जो समझना समझो, SEBI will allot the number. तो सर हम समझ गए, इसका मतलब अब सेबी नंबर देगा, यस। और इसीलिए सेबी ने जब सेबी नंबर देगा उसी से रिलेटेड करस्पॉन्डेंट चेंज लाया कि अगर सेबी फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर कुछ कंप्लाई नहीं कर पा रहा है तो सुओ मोटो या फिर एप्लीकेशन करने पर उसको कुछ रिलैक्सेशन भी दे सकता है, क्योंकि अब सारा का सारा किसके हाथ में? सेबी के। तो रजिस्ट्रेशन कौन देगा अभी अब एफपीआई को? सेबी। पहले भी सेबी क्लियर करता था, लेकिन नंबर जनरेट होता था एनएसडीएल से। ओह सर इतना छोटा सा चेंज, इतना डरा के लिखा, हम लोग को कुछ समझ में नहीं आया। तो रेगुलेशन 7 जरूर याद रखिएगा, यहां पर जो यहां पर कवर नहीं है प्लीज पढ़ लीजिएगा कि अब सेबी जनरेट करता है नंबर। सर वेरी क्लियर, अब तो दरकार ही नहीं है सर, अब क्लियर हो गया। सर नेक्स्ट और है इसी में sir, extension of validity of competition commission, competition act. हाँ जी बताता हूं, आपको याद होगा सर, हम लोग कुछ याद नहीं है सर, 2017 की शाम थी सर, कहां से आप इतना पुराना ले गए सर? अरे सुनिए ना, शाम थी, शाम को एक सर्कुलर आया, नोटिफिकेशन आया, बोला कॉम्बिनेशन होता है ना जो कंपटीशन एक्ट में डिफाइन है, उसको जो 30 डेज में नोटिफाई करते हो ना, बोला पांच साल के लिए एक बार वेवर चलेगा। बोला क्यों? बोला प्रो बिजनेस माइंड, बिजनेस बढ़ाओ, देश बढ़ाओ, राइट, बिजनेस, बोला बिजनेस बढ़ाओ। तो पांच साल के लिए एक रिलैक्सेशन दिया, क्योंकि क्या होता ना, ये थर्टी डेज में कॉम्बिनेशन को नोटिफाई करना बहुत प्रॉब्लम था। सीसीआई को आप सारे डॉक्यूमेंट्स दो, सीसीआई स्क्रूटनी करेगा, हो सकता अप्रूवल नहीं दे, हो सकता अप्रूवल अटक जाए, तो उनको आप ये सब डॉक्यूमेंट्स देते थे थर्टी डेज में, तो पांच साल का वेवर दिया। पांच साल तो खत्म होने में ही आ रहा है एकदम सर, ये तो जून 2022 में खत्म हो ही गया था कि 16 मार्च की, मतलब कुछ दिन पहले ही एक नोटिफिकेशन ले आया, बोला बढ़ा दो इसे पांच साल और के लिए। तो अब ये हो गया 2027 जून तक। मतलब कोई भी कॉम्बिनेशन, फिर से सुन लीजिए, कोई भी कॉम्बिनेशन आपको इन्फॉर्म करने की जरूरत नहीं है, राइट, तीस दिन के अंदर अगले पांच साल के लिए। ओह सर एकदम समझ में आ गया। फिर नेक्स्ट क्या है? फिर आरपीटी पे डिस्क्लेमर है, रेगुलेशन थर्टी आरपीटी पे ही है। बोला क्योंकि आपको पता होगा ना, कोई भी आरपीटी अप्रूवल लेते हो तो एक साल के लिए ओमनीबस वैलिड रहता है। ओमनीबस की वैलिड मालूम है ना, एक साल है। बोला अगर शेयर होल्डर से अप्रूवल लोगे तो सर तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि शेयर होल्डर से जब अप्रूवल लेते हैं तो नेक्स्ट शेयर होल्डर की मीटिंग तो पंद्रह महीने में होती है, तो उनमें तो एक साल प्रॉब्लम होगा। बोला एकदम सही बात है। तो बोला शेयर होल्डर के सिर्फ केस में ये अगले मीटिंग तक वैलिड रहेगा। मतलब जब भी आप उसकी शेयर होल्डर की मीटिंग करोगे ना नेक्स्ट जीएम तक, वो चाहे तेरह महीने चौदह महीने या मैक्सिमम गैप जो पंद्रह महीने जहां भी करे वहां तक वैलिड रहेगा, बट अदरवाइज वैलिडिटी एक साल ही रहेगी। सर समझ में आ गया, तो बहुत इजी था। टेक ओवर में देखो ये जो एफएक्यू है ना, ये भूल से अपडेट डाला है आपको, ये अपडेट जो है लास्ट में अभी जब पढ़ेंगे वहां पर कवर हो जाएगा, बस पढ़ के रख लीजिएगा। सर एक और क्लैरिफिकेशन आरपीटी पे, सेम क्लैरिफिकेशन है, मैं क्यों बोलूं, देखो उन्होंने साफ लिखा है कि आर, अगर आरपीटी आपने किसी एजीएम में अप्रूवल लिया है ओमनीबस का, it shall be valid up to the date of next AGM not exceeding fifteen months. तो मतलब पूरा नेक्स्ट एजीएम तक या फिफ्टीन मंथ्स तक ओमनीबस का वैलिडिटी रहेगा, लेकिन only for those which have been approved by the shareholder, not by the board. Clear sir? Sir फिर ड्यू डिलिजेंस में चेंज है, कुछ नहीं है, ड्यू डिलिजेंस बहुत इजी है, सुन लो आप फिर बोलोगे। पहला जो चेंज है ना टेक ओवर पे बताता हूं, ध्यान से सुनो। बोला है एक्वायरर अगर डीलिस्ट करना चाहता है तो पब्लिक अनाउंसमेंट के समय ही बता देगा। सर ये तो शायद पहले भी था, नहीं पहले ट्विस्ट था sir, twist in the sense, पहले ट्विस्ट ये था, पहले ये बोलता था सिर्फ कि जब आप पब्लिक स्टेटमेंट दोगे तब बताओगे, अब बोलता है पब्लिक अनाउंसमेंट के समय ही बता दोगे।
ताकि मार्केट हिलडुल ही नहीं हो। आप जानते हो ना ये सब इंफॉर्मेशन बड़ी डरावनी होती है। तो बोला मार्केट में आप पब्लिक अनाउंसमेंट के समय ही बोल दो कि see we are going to delist this company immediately. Sir समझ गए, एकदम बढ़िया बात बताए। मतलब अब सीधा सा छोटा चेंज है कि अगर डीलिस्टिंग करना है तो आप पब्लिक अनाउंसमेंट के समय ही बता दोगे, राइट। लेकिन सर एक और सुन बताइए ना सर बात, पहले पहले ये था कि जब हम पब्लिक स्टेटमेंट के समय बताते हैं तो फिर हम उसके बाद डीलिस्टिंग को फॉलो करते थे। अभी भी वही करोगे, पब्लिक अनाउंसमेंट में बताने के बाद आप डीलिस्टिंग को ही फॉलो करेंगे। सर अभी भी डीलिस्टिंग को ही फॉलो करेंगे? हाँ जी सर। पहले एक चीज था कि डीलिस्टिंग अगर अनसक्सेसफुल हुआ तो आ जाओ टेक ओवर करो। अभी एक नया चीज है, वेट, अच्छा लगेगा सुन के। अगर डीलिस्टिंग सक्सेसफुल नहीं हुआ, सर आपने विटामिन पी लिया ना? हाँ जी। अगर डीलिस्टिंग सक्सेसफुल नहीं हुआ मतलब 90% नहीं अचीव हुआ, <coughs> तो मैं फिर से 12 महीने के बाद एक और अटेम्प्ट ले सकता हूं डीलिस्टिंग का। वाह सर क्या बात, पहले ये नहीं था, अब ये नया है और ये नया कुछ हमसे सुना है, राइट। मैट में भी नहीं लिखा हुआ था अभी, क्योंकि आपके इंस्टीट्यूट में सोचा ठीक है बाद में आएगा ये, बट आप लिख लीजिए। मतलब अब एक और डीलिस्टिंग अटेम्प्ट हो सकता है पंद्रह means within twelve months, right sir. So this is the only change in take over, right sir. Take over में बोलता है सिस्टम ड्रिवन डिस्क्लोजर आ गया, यस। अगर आपको रेगुलेशन 28 वगैरह याद होंगे प्लेज वगैरह करने वाले, तो बोलता है ना आप जब प्लेज करोगे रिवोकेशन का, इन्वोकेशन का इंटीमेशन दोगे कंपनी को एंड स्टॉक एक्सचेंज को, राइट। अरे सुने हैं कि नहीं सुने हो ना? हाँ या ना बोलते जाओ। हाँ सर एकदम सुने। अब वो डिस्क्लोजर कंपनी को देने का दरकार नहीं है, मालूम है क्यों? बोला it is a systematically automatically होगा। कैसे होगा सर? बोला जब आप शेयर्स तो डीमैट फॉर्म में होंगे, राइट। मैकेनिज्म देख लो कितना इजी समझ में आएगा। शेयर सारे डीमैट फॉर्म में है, राइट, क्योंकि प्रमोटर वगैरह के सब डीमैट फॉर्म में रहते हैं। जब आप इनको प्लेज करोगे तो एनएसडीएल या सीडीएसएल को बताना पड़ेगा। तो एनएसडीएल सीडीएसएल जब इसको प्लेज को रजिस्टर करेगा वो इमीडिएटली स्टॉक एक्सचेंजेस को बता देगा, तो स्टॉक एक्सचेंज के पास ऑटोमेटिकली इंटीमेशन चला गया।
ओ सर इतना इजी, हाँ सर समझ गया, अब टफ नहीं है सर। सर फिर देखिए ना एक और चेंज है नया नेक्स्ट पेज में सर, सेबी सेटलमेंट प्रोसीडिंग, कुछ चेंज नहीं है। सेबी सेटलमेंट प्रोसीडिंग में कितना सब आता है, बोला सेबी का जो सेटलमेंट प्रोसीडिंग है ना, जिसके अंदर में आप सेटल करा लेते हो मैटर रफा दफा, ये गलती हो गया प्लीज माफ कर दो, हम अमाउंट दे देते हैं, जैसे कंपाउंडिंग वगैरह, राइट। यहां पर लिखा था कि सेटलमेंट टर्म्स में include amount and non monetary terms. अब लोग नॉन मॉनेटरी पर भी टर्म पे खोलने लगे कि नॉन मॉनेटरी माने क्या हो सकता है। सही बोलेगा कि अच्छा हमको एक काम करना है, गिफ्ट भेज देना, ऐसा, ये सही बोलेगा नहीं नहीं एक काम करो बिल्डिंग रिपेयर करा दो, नहीं, सही ने बोला नॉन मॉनेटरी मीन्स होता है इंक्लूड कि आपको मार्केट से बाहर कर दे कि भैया आप इतने साल के लिए मार्केट में नहीं आओगे। पहले क्या था ये पावर एओ सेबी के एडजुडिकेटिंग ऑफिसर या फिर सैट एक्सरसाइज करता था। अभी बोला सेटलमेंट प्रोसीडिंग जब हो रही है तो ये जो कमेटी से वो क्या था, हाई लेवल कमेटी से, बोला वो भी एक्सरसाइज कर सकती है इस पावर को। सपोज करो उसको लगा कि आदमी बहुत ही बेहुदा टाइप का, मतलब होता है ना कि ज्यादा डिटेल टाइप का क्राइम किया है, तो बोला क्या करेंगे, बोला एक काम करेंगे उसके ऊपर एक नॉन मॉनेटरी पेनल्टी लगाएंगे, मींस सॉरी टोकन पेनल्टी लगाएंगे, प्लस मार्केट से उसको चार साल बाहर कर दो। सर समझ गए सर। उसके अलावा भी कुछ चेंज है इसमें, एक और है फॉरेन फेमा। सर ये मत बताइए ना सर, फेमा में बड़ा डर लगता है। कोई डर नहीं है, फेमा लास्ट है बस इस हमारे इंटायर सब्जेक्ट का। फेमा में जो चेंज है ना, बोलो देखो फेमा में बोला कि अभी भी ईसॉप्स वगैरह अलाउड है, स्वेट इक्विटी ईसॉप्स, बट बोला दो तीन बातें इंसर्ट कर दी। बोला एक तो आप सेबी को चेक कर लेना कंप्लायंस की हो कि नहीं, दूसरा सेक्टोरल कैप, मतलब जो एक कैप होता है ना परसेंटेज का, वो एक्सीड ना कर जाए एम्प्लॉय को देने के बाद, और तीसरा जब जब सिटीजन ऑफ पाकिस्तान और बांग्लादेश को दोगे, आप समझ ही गए होंगे, हम लोग पहले प्रायर अप्रूवल लेंगे, प्रायर, क्योंकि भैया हम लोग उनके साथ नहीं हो सकते, राइट सर? समझ गए सर, हम लोग उनके साथ नहीं हो सकते। So that's the like total summary revision of the entire this chapter or entire this subject, you can say secretarial audit. चलते चलते हम लोग को लगा बड़ा डर, बट चलते चलते इट्स टू इजी. नहीं, हम लोग को जबरदस्ती हम लोग खामखा डर रहे थे। हमने स्टार्ट किया सर, क्या स्टार्ट किया हमने आपको बताया सिंपल सिंपल चीज। से फॉर एग्जांपल सेक्रेटरियल ऑडिट में क्या चेंज आए, सेक्रेटरियल ऑडिट में चेंजेस आए रिलेटिंग टू आईसीडीआर, जो हम लोग पढ़ ही चुके, like cap minimum 105%, lock in period reduce हुआ, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस और नॉट स्पेसिफाइड प्रोजेक्ट का 35% रिजर्व रहना, आईसीडीआर में प्रेफरेंशियल इश्यूज में CS का सर्टिफिकेट देना, राइट। हमने एलओडीआर में पढ़ा कि सेपरेशन ऑफ सीईओ और चेयरमैन रोल जो है वॉलंटरी हो गया है, मैंडेटरी नहीं रहा है। हमने ये भी पढ़ा कि एलओडीआर का regulation 23 means RPT related disclosure related will also be applicable to high value debt entities.
राइट। हमने चलते चलते ये भी पढ़ा कि segment wise role of company secretaries में अब Company Secretary वो भी सर्टिफिकेट साइन करेंगे जो डायरेक्ट सेलिंग के लिए हो। कंपनी सेक्रेटरीज क्वालिफाइड ज्वेलर्स के लिए भी सर्टिफिकेट साइन करेंगे इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर में। Company Secretary इंश्योरेंस रेगुलेशन जो आईएफएससी में है उसकी भी सर्टिफिकेट साइन करेंगे। मतलब रोल देखिए CS का कितना बढ़ गया। सर हमने चलते चलते सर्च एंड स्टेटस रिपोर्ट में conversion from private to public InvIT trust वाला भी देखा, राइट। हमने फिर बात बात में ही फेमा रिलेटेड चेंजेस देखा कि क्या क्या चेंजेस है, सेक्टोरल कैप में होना चाहिए ईसॉप्स वगैरह, सेबी के कंप्लायंस में होना चाहिए अगर लिस्टेड वगैरह है तो, प्लस पाकिस्तान और बांग्लादेश के दे रहे हो तो लिमिट देख लो। एंड उसके अलावा हमने ये भी देखा कि that there are relating relaxation relating to KYC, जैसे कि आप एफपीआई को आप नहीं बोल सकते वो क्लाइंट की information within thirty days, within ten days file करे, उनको रिलैक्सेशन दे दिया। आधार का एम आधार, आधार पीवीसी सबको वैलिड कर दिया, आधार को डिजिटल लॉकर की तरह भी रिकॉग्नाइज कर दिया। सर एफपीआई को भी और कुछ रिलैक्सेशन मिला है, हाँ जी, सेबी ही इनका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट करेगा और सेबी इनके एप्लीकेशन पे कोई स्पेसिफिक रिलैक्सेशन भी दे सकता है इनको, राइट। तो सर समराइज में हम लोग पढ़े और फिर टेक ओवर में भी सर आप बता रहे थे वो भी बता दिए। टेक ओवर में भी हमने पढ़ा कि डीलिस्टिंग साथ साथ अनाउंस करोगे while making the public announcement, और एक बार डीलिस्टिंग अनसक्सेसफुल होने के बाद भी you will have a chance to make another attempt to make the announcement. So delisting will also not be that आप विद इन 12 मंथ्स फिर से आप एक अनदर डीलिस्टिंग जा सकते हो जो पहले नहीं था पॉसिबिलिटी। तो हमारे पास सारे के सारे विंडो चेन्स खुले हैं, right. So this is all about the entire amendments of your secretarial audit. Stay tuned to our video streaming or our link. We are trying to make sure that each and every amendment, whatever has been supplied or what has been provided, institute के जो supplement में है, हम सारे के सारे आपको वीडियो के तहत अवेलेबल करवा रहे हैं। Thank you.